C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है पाट संख्या बारह, कंचा, प्रिष्ट संख्या चियासी वह नीम के पेड़ों की घनी जहाओं से होता हुआ सियार की कहानी का मजा लेता आ रहा था हिलते, डुलते, उसका बस्ता, दोनों तरफ जूमता खनकता था स्लेट कभी छोटी शीशी से टकराती, तो कभी पैंसल से यूँ वे सब उस बस्ते के अंदर टकरा रहे थे मगर वह न कुछ सुन रहा था, न कुछ देख रहा था उसका पूरा ध्यान कहानी पर केंद्रित था कैसी मज़ेदार कहानी कवे और सियार की सियार कवे से बोला, प्यारे कवे एक गाना गाउना, तुम्हारा गाना सुनने के लिए तरस रहा हूँ, कवे ने गाने के लिए मूँ खोला, तो रोटी का टुकड़ा जमीन पर गिर पड़ा सियार उसे उठा कर 9-11 हो गया, वह जोर से हसा बुद्धू का हुआ, वह चलते चलते दुकान के सामने पहुचा वहाँ, अलमारी में, काच के बड़े बड़े जार अतार में रखे थे उनमें चॉकलिट, पीपरमिंट और बिस्कुट थे उसकी नजर उनमें से किसी पर नहीं पड़ी क्यों देखे, उसके पिता जी उसे ये चीज़ें बराबर ला देते हैं प्रिष्ट संख्या, सत्तासी फिर भी, एक नए जार ने उसका ध्यान आक्रिष्ट किया वह कंधे से लटकते बस्ते का फीता एक तरफ हटा कर उस जार के सामने खड़ा टुकुर टुकुर ताकता रहा नया नया लाकर रखा गया है उससे पहले उसने वह चीज यहां नहीं देखी है पूरे जार में कंचे हैं हरी लकीर वाले बढ़िया सफेद गोल कंचे बढ़े आउले जैसे, कितने खुबसूरत हैं अब तक ये कहां थे? शायद दुकान के अंदर अब दुकानदार ने दिखाने के लिए बाहर रखा होगा उसके देखते देखते जार बढ़ा होने लगा वह आसमान सा बढ़ा हो गया तो वह भी उसके भीतर आ गया वहां और कोई लड़का तो नहीं था फिर भी उसे वही पसंद था चोटी बहन के हमेशा के लिए चले जाने के बाद वह अकेले ही खेलता था वह कंचे चारों तरफ बिखेरता मजे में खेलता रहा तभी एक आवाज आई लड़के तुज जार को नीचे गिरा देगा वह चौक उठा जार अब छोटा बनता जा रहा था छोटे जार में हरी लकीर वाले सफेद गोल कंचे छोटे आमले जैसे सिर्फ दो जने महां हैं वह और बूढ़ा दुकांदार दुकांदार के चेहरे पर कुछ चिर्चिडाहट थी मैंने कहा ना जो चाहते हो वह में निकाल कर दूँ वह उदास वह अलग खड़ा रहा क्या कंचा चाहिए दुकांदार ने जार का धक्कन खोलना शुरू किया उसने निशेद में सिर्ह लाया प्रिष्ट संख्या 88 तो फिर सवाल खूब रहा क्या उसे कंचा चाहिए क्या चाहिए उसे खुद मालूम नहीं है जो भी हो उसने कंचे को चू कर देखा जार को चूने पर कंचे का स्पर्ष करने का एहसास हुआ अगर वो चाहता तो कंचा ले सकता था लिया होता तो स्कूल की घंटी सुनकर वह बस्ता थामे हुए दोड़ पड़ा देड़ से पहुचने वाले लड़कों को पीछे बैठना पड़ता है उस दिन वही सब के बाद पहुचा था इसलिए वह चुपचा पीछे की बैंच पर बैठ गया सब अपनी अपनी जगह पर है रामन अगली बैंच पर है वह रोज समय पर आता है तीसरी बैंच के आखिर में मलिका के बाद अम्मू बैठी है जॉर्ज दिखाई नहीं पड़ता लड़कों के बीच जॉर्ज ही सबसे अच्छा कंचे का खिलाडी है कितना भी बड़ा लड़का उसके साथ खेले जॉर्ज से मात खाएगा हारने पर यूँ ही विदा नहीं हो सकता हारे हुए को अपनी बंद मुठी जमीन पर रखनी होगी तब जॉर्ज कंचा चला कर बंद मुठी के जोडों की हड़ी तोड़ेगा जॉर्ज क्यों नहीं आया अरे हाँ जॉर्ज को बुखार है न उसे रामन ने यह सूचना दी थी उसने मलिका कुस्तब बताया था जॉर्ज का घर रामन के घर के रास्ते में पढ़ता है प्रिष्ट संख्या नवासी अप्पू कक्षा की तरफ ध्यान नहीं दे रहा है मास्टर जी उसने हरबडी में पुस्तक खोल कर सामने रख ली रेलगाडी का सबक था रेलगाडी, रेलगाडी, प्रिष्ट सैंटीस घर पर उसने यह पाठ पढ़ लिया है मास्टर जी बीच बीच में बेंट से मेज ठोकते हुए उंची आवाज में कह रहे थे बच्चो, तुम में से कई ने रेलगाडी देखी होगी उसे भाप की गाडी भी कहते हैं क्योंकि उसका यंत्र भाप की शक्ती से ही चलता है भाप का मतलब पानी से निकलती भाप से है तुम लोगों के घरों के चूले में भी अप्ट ने भी सोचा रेलगाडी उसने रेलगाडी देखी है चुक चुक यही रेलगाडी है वह भाप की भी गाड़ी का मतलब मास्टर जी की आवाज अब कमूची थी पारे में समझा रहे थे। पानी रखने के लिए एक खास जगह है। इसे अंग्रेजी में बॉयलर कहते हैं। यह लोहे का बड़ा पीपा है। लोहे का एक बड़ा कांच का जार। उसमें हरी लकीर वाले सफेद गोल कंचे बड़े आवले जैसे। जोर्ज जब अच्छा होक कर आ जाएगा तब उससे कहेगा। उस समय जोर्ज कितना खुश होगा। सिर्फ वे दोनों खेलेंगे। और किसी को साथ खेलने नहीं देंगे। उसके चेहरे पर चौक का टुकड़ा आ गिरा। अनुभव के कारण वा उठकर खड़ा हो गया। मास्टर जी घुस्से में ह अरे तु उधर क्या कर रहा है। उसका दम घुट रहा था। बोल। वा खामोश खड़ा रहा। क्या नहीं बोलेगा। वे अप्पु के पास महचे। सारी कक्षा सांस रोके हुए उसी तरफ देख रही है। उसकी घबराहट बढ़ गई। प्रिष्ठ संख्या मैं अभी किसके बारे में बता रहा था। करमट मास्टर जी उस लड़के का चेहरा देखकर समझ गए कि उसके मन में और कुछ है। शायद उसने पाठ पर ध्यान दिया भी हो। अगर दिया है तो उसका जवाब उसके मन से बाहर ले आना है। इसी में उनकी सफलता है। हाँ बता डरना मत। मास्टर जी ने देखा अप्पू की जबान पर जवाब था। हाँ हाँ हाँ। वा कापते हुए बोला कंचा। कंचा। वे सकपका गए। कक्षा में भूचाल आ गया। स्टैंड अप। मास्टर साहब की आँखों में चिनगारियां सुलग रही थी। अप्पू रोता हुआ बेंच पर चड़ा। पडोसी कक्षा की टीचर ने दर्वाजे से जाक कर देखा। फिर सम्मिलित हसी। रोकने की पूरी कोशिश करने पर भी वा अपना दुख रोक नहीं सका। सुभकता रहा। रोते रोते उसका दुख बढ़ता ही गया। सब उस उसकी तरफ देख देख कर उसकी हसी उड़ा रहे हैं। रामन, मलिका, सब बेंच पर खड़े खड़े उसने सोचा। दिखा दूँगा सबको। जॉर्ज को आने दो। जॉर्ज जब आए। जॉर्ज के आने पर वह कंचे खरीदेगा। इन में से किसी को वह खेलने नहीं बुलाएगा। कंचे को देख ये लल्चाएंगे। इतना खुबसूरत कंचा है। हरी लकीर वाले सफेद गोल कंचे बड़े आवले जैसे। तब शक हुआ। कंचा मिले कैसे। क्या मांगने पर दुकानदार देगा। जॉर्ज को साथ लेकर पूछे तो नहीं दे तो। क प्रिष्ट संख्या एक्यानवे क्या किसी को कोई शक नहीं। अप्पू की शंका अभी दूर नहीं हुई थी। वा सोच रहा था क्या जॉर्ज को साथ ले चलने पर दुकानदार कंचा नहीं देगा। अगर खरीदना ही पड़े तो कितने पैसे लगेंगे। रामन ने मास मास्टर जी से सवाल किया और उसे सवाल का जवाब मिला। अम्मिनी ने शंका का समाधान कराया। कई छात्रों ने यह दुहराया। अप्पू क्या सोच रहे हो। मास्टर जी ने पूछा। पूछ लो ना शंका क्या है। शंका जरूर है। क्या जॉर्ज को साथ ले चलने पर दुकांदार कंचे देगा, नहीं तो कितने पैसे लगेंगे, क्या पांच पैसे में मिलेगा, दस पैसे में, क्या सोच रहे हो, पैसे, क्या, कितने पैसे चाहिए, किसके लिए, वह कुछ नहीं बोला हरी लकीर वाले सफेद गोल कंचे उसके सामने से फिसलते गए मास्टर जी ने पूछा क्या रेल गाड़ी के लिए? उसने सिर हिलाया बेवकूफ, रेल गाड़ी को पैसे से खरीद नहीं सकते अगर मिले तो उसे लेकर क्या करेगा? प्रिष्ट संख्या बयानवे वह खेलेगा, जौर्ज के साथ खेलेगा रेल गाड़ी नहीं, कंचा चपरासी एक नोटिस लाया मास्टर जी ने कहा जो फीस लाए हैं, वे आफिस जाकर जमा कर दें बहुत से छात्र गए राजन ने जाते जाते अप्पू के पैर में चिकोटी काट ली उसने पैर खीच लिया उसे याद आया उसे भी फीस जमा करनी है पिता जी ने उसे डेड़ रुपिया इसके लिए दिया है उसने अपनी जेब टटोल कर देखा एक रुपे का नोट और पचास पैसे का सिक्का वह बेंच से उत्रा किधर? मास्टर जी ने पूछा उसके कंठ से खुशी के बुलबुले उठे फीस दे नी है फीस मत दे ना, मास्टर ने कहा वह जिजकता रहा ओन दी बेंच वह बेंच पर चढ़कर रोने लगा क्या भविष्च में कक्षा में ध्यान से पढ़ेगा? ध्यान दूँगा वह दफतर गया दफतर में बड़ी भीड थी बच्चो एक एक करके आओ क्लर्क बाबु बता रही है पहले मैं आया हूँ मैं ही आया हूँ मेरे बाकी पैसे इस शोर गुल से अपु दूर खड़ा रहा प्रिष्ट संख्या तिरानवे रामन ने फीज जमा की मलिका ने जमा की अब थोड़े से लड़के ही बचे हैं वह सोच रहा था जॉर्ज को साथ लेकर चलूँ तो देगा न शायद दे नहीं तो कितने पैसे लगेंगे पांच पैसे दस पैसे हरी लकीरों वाले गोल सफेद कंचे घंटी बजने पर फीज जमा किये हुए सब ही बच्चे उधर से चले वह भी चला मानो नीद से जाग कर चल रहा हो क्या सब फीज जमा कर चुके कक्षा छोड़ने के पहले मास्टर जी ने पूछा वह नहीं उठा शाम को थोड़ी देर इधर उधर टहलता रहा लड़के गीली मिट्टी में छोटे गड़े खोद कर कंचे खेल रहे थे वह उनके पास नहीं गया फाटक के सीखचे थामे उसने सड़क की तरफ देखा वहां उस मोण पर दुकान है दुकान में अलमारी बाहर खड़े खड़े चू सकेगा अलमारी में शीशे के जार है उनमें एक जार में पूरा बस्ता कंधे पर लटकाए वह चलने लगा दुकान नजदी का रही है उसकी चाल की तेजी बढ़ी वह अलमारी के सामने खड़ा हो गया दुकानदार हसा उसे मालूम हुआ कि दुकानदार उसके इंतजार में है वह भी हसा कंचा चाहिए है न उसने सिरह लाया प्रिष्ट संख्या 94 दुकानदार जार का ढखकन जब खोलने लगा थब अप्पू ने पूछा अच्छे कंचे हैं न बढ़िया फर्स्ट क्लास कंचे तुम्हें कितने कंचे चाहिए कितने कंचे चाहिए कितने चाहिए कितने उसने जेब में हाथ डाला एक रुपिया सब के? पहले कभी किसी लड़के ने इतनी बड़ी रखम से कंचे नहीं खरीदे थे इतने कंचों की जरूरत क्या है? वह मैं नहीं बताऊंगा दुकानदार समझ गया वह भी किसी जमाने में बच्चा रहा था उसके साथ ही मिल कर खरीद रहे होंगे यहीं उनके लिए खरीदने आया होगा वह कंचे खरीदने की बात जरूर्ज की सिवा और किसी को बताना नहीं चाहता था दुकानदार ने पूछा क्या तुम्हें कंचा खेलना आता है? वह नहीं जानता था तो फिर कैसे कैसे सवाल पूछ रहा है? उसका धीरज जवाब दे रहा था उसने हाथ फैलाया दे दो दुकानदार हस पड़ा वह भी हस पड़ा कागस की पोटली च्छाती से चिपटाए वह नीम के पेडों की च्छाव में चलने लगा कंचे अब उसकी हथेली में हैं जब चाहे बाहर निकाल ले उसने पोटली हिला कर देखा प्रिष्ट संख्या पिचानवे वह हस रहा था उसका जी चाहता था काश पूरा जार उसे मिल जाता जार मिलता तो उसके च्छूने से ही कंचे को च्छूने का एहसास होता एक आ एक उसे शक हुआ क्या सब कंचों में लकीर होगी उसने पोटली खोल कर देखने का निश्चय किया बस्ता नीचे रख कर वह धीरे से पोटली खोलने लगा पोटली खुली और सारे कंचे बिखर गए वे सडक के बीचों बीच पहुँच रहे हैं खन भर सक पकाने के बाद वह उन्हें चुनने लगा हथेली भर गई वह चुने हुए कंचे कहां रखे स्लेट और किताब बस्ते से बाहर रखने के बाद कंचे बस्ते में डालने लगा एक, दो, तीन, चार एक कार सडक पर ब्रेक लगा रही थी वह उस वक्त भी कंचे चुनने में मगन था ड्राइवर को इतना गुस्ता आया कि उस लड़के को कच्चा खा जाने की इच्छा हुई उसने बाहर जहांक कर देखा वह लड़का क्या कर रहा है हॉर्ण की आवाज सुन कंचे चुनते अपुने बीच में सिर उठा कर देखा सामने एक मोटर है और उसके भीतर ड्राइवर उसने सोचा क्या कंचे उसे भी अच्छे लग रहे हैं शायद वह भी मजा ले रहा है प्रिष्ट संख्या 96 एक कंचा उठा कर उसे दिखाया और हासा बहुत अच्छा है ना ड्राइवर का घुसा हवा हो गया वहास पड़ा बस्ता कंधे पर लटकाए स्लेट, किताब, शीशी, पैंसल सब च्छाती से चिपकाए वह घर आया उसकी मा शाम की चाय तैयार कर उसकी रह देख रही थी बरामदे की बेंच पर स्लेट वह किताबें फेक कर वह दौड कर मा के गले लग गया उसके लौटने में देर होते देख मा घबराई हुई थी उसने बस्ता जोर से हिला कर दिखाया अरे, यह क्या है? मा ने पूछा मैं नहीं बताऊंगा वह बोला मुझसे नहीं कहेगा? कहूंगा मा आखें बंद कर लो मा ने आखें बंद कर ली उसने गिना वन, टू, थ्री मा ने आखें खोल कर देखा बस्ते में कंचे ही कंचे थे वह कुछ और हैरान हुई इतने सारे कंचे? कहां से लाया? खरीदे हैं पैसे? पिता जी की तस्वीर की और इशारा करते हुए उसने कहा दो पहर को दिये थे ना मा ने दातों तले उंगली दबाई फीस के पैसे? इतने सारे कंचे काहे को लिए आखिर खेलोगे किस के साथ? उस घर में सिर्फ वही है उसके बाद एक मुन्नी हुई थी उसकी छोटी बेहन मगर मा की पलकें भीग गई उसकी मा रो रही है अप्पू नहीं जान सका कि मा क्यूं रो रही है क्या कंचा खरीदने से? ऐसा तो नहीं हो सकता तो फिर उसकी आखों के सामने बूढ़ा दुकानदार और कार का ड्राइवर खड़े-खड़े हस रहे थे वे सब पसंद करते हैं सिर्फ मा को कंचे क्यूं पसंद नहीं आए? शायद कंचे अच्छे नहीं है बस्ते से आवले जैसे कंचे निकालते हुए उसने कहा बुरे कंचे हैं? है न? नहीं, अच्छे हैं देखने में बहुत अच्छे लगते हैं न? बहुत अच्छे लगते हैं वह हस पड़ा उसकी मा भी हस पड़ी आंसू से गीले मा के गाल पर उसने अपना गाल सटा दिया अब उसके दिल से खुशी छलक रही थी लेखक टी पदमनाभन प्रिष्ट संख्या 97 प्रश्ण अभ्यास कहानी से प्रश्ण एक कंचे जब जार से निकल कर अप्पू के मन की कलपना में समा जाते हैं तब क्या होता है प्रश्ण दो दुकांदार और ड्राइवर के सामने अप्पू की क्या इस्थिती है वे दोनों उसको देखकर पहले परेशान होते हैं फिर हसते हैं कारण बताईए प्रश्ण तीन मास्टर जी की आवाज अब कम उची थी वे रेल गाड़ी के बारे में बता रहे थे मास्टर जी की आवाज धीमी क्यों हो गई होकी लिखिए कहानी से आगे एक कंचे गिल्ली डंडा गेंद तड़ी यानि पिठ्ठु जैसे गली महले के कई खेल ऐसे हैं जो बच्चों में बहुत लोकप्री हैं आपके इलाके में ऐसे कौन-कौन से खेल खेले जाते हैं उनकी एक सूची बनाईए दो किसी एक खेल को खेले जाने की विधी को अपने शब्दों में लिखिए प्रिष्ठ संख्या 98 अनुमान और कल्पना एक जब मास्टर जी अप्पू से सवाल पूछते हैं तो वह कौन सी दुनिया में खोया हुआ था क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है कि आप किसी दिन क्लास में रहते हुए भी क्लास से गायब रहे हूँ ऐसा क्यों हुआ और आप पर उस दिन क्या गुजरी अपने अनुभव लिखिए दो आप कहानी को क्या शीरशक देना चाहेंगे तीन गिल्ली डंडा और क्रिकेट में कुछ समानता है और कुछ अंतर बताइए कौन सी समानताएं हैं और क्या-क्या अंतर हैं भाशा की बात एक यहां दिये गए वाक्यों में मुहावरे किन भावों को प्रकट करते हैं इन भावों से जुड़े दो-दो मुहावरे बताईए और उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए पहला वाक्य है माने दातों तले उंगली दबाई दूसरा वाक्य है सारी कक्षा सांस रोके हुए उसी तरफ देख रही है पहले वाक्य में मुहावरा है दातों तले उंगली दबाई और दूसरे वाक्य में मुहावरा है सांस रोके हुए दो-विशेशन कभी-कभी एक से अधिक शब्दों के भी होते हैं इन वाक्यों में रेखांकित हिस्से क्रमशा रखम और कंचे के बारे में बताते हैं इसलिए वे विशेषण है पहला वाक्य है पहले कभी किसी ने इतनी बड़ी रखम से कंचे नहीं खरीदे रेखांकित अंश है इतनी बड़ी रखम दूसरा वाक्य है बढ़िया सफेद गोल कंचे रेखांकित अंश है सफेद गोल कंचे इसी प्रकार के कुछ विशेषण नीचे दिये गए हैं इनका प्रयोग कर वाक्य बनाएं पहला विशेषण ठंडी अंधेरी रात दूसरा ताजा स्वादिष्ट भोजन तीसरा खटी मीठी गोलियां चौथा स्वच रंगीन कपड़े कुछ करने को मुशी प्रेमचंद की कहानी इद गाह खोज कर पढ़िये इद गाह कहानी में हामिद चिम्टा खरीदता है और कंचा कहानी में अप्व कंचे इन दोनों बच्चों में से किसकी पसंद को आप महत्व देना चाहेंगे हो सकता है आपके कुछ साथी चिम्टा खरीदने वाले हामिद को पसंद करें और कुछ अप्व को अपनी कक्षा में इस विशय पर वाद विवाद का आयोजन कीजिए अभी आप सुन रहे थे ये पार्ट प्रस्तूती C I E T N C E A T